तो आप सभी कैसे हैं? सेंटीमेटर को फिट और इंचेज मैं कैसे कनवर्ट करें? How to convert सेंटीमेटर to फिट इंचेज? स्टेप आप स्टेप पोरी जानकरी रहेगे तो आप इस वीडियो को मैं उमीद करता हूँ कि पूरा देखेंगे तो आप जानते हैं क्या जानते हैं आप यह जानते हैं कि 1 cm बराबर कितना इंच रहता है आपका 1 x 2.54 इंच रहता है पहले इसको हम cm value को इंच में करणाइट कर देंगे उसके बाद फिट में करना आसान हो जाएगा तो देखिए हम देखते हैं यहां पर जैसे 165 cm है इसको हमें इंच में बदलना है तो क्या करेंगे देखिए यहां 1 है तो यहां 1 आ रहा है यदि 1 के जिगे यहां कितना के 65 तो यहां भी कितना आ जाएगा आपका 65 यहां सेंटीमेंटर वेलियों में जब हम 2.54 का डिवाइड करते हैं तो वो किस में चली जाती है आपकी इंच में चली जाती है तो 165 यहां से आपके पास कितना आ गया देखिए 64.9606 इंचेज अब आप कहेंगे सर हमें फिट में बदलना बता यह अभी बता रहा हूं देखिए आपका देखिए आप जानते हैं क्या जानते हैं देखिए जिस भी यूनिट को बदलना है इंच को फिट में बदलना है तो हम क्या बात करेंगे एक इंच बरावर फिट वेल्यू की बात करेंगे एक इंच बरावर कितना रहता है वन बाई पांच वार पूरे का पूरा जा रहा है, चार आ रहा है, सैंसफल, यानि जो सैंसफल आ रहा है, उसको हमने इंच में रहने दिया, तो कितना गए, चार पॉइंट नो, छे, जीरो, से, इंच आ गया, ओके, अब कुछ विदारती कहेंगे, सर, हमें तो ऐसे समझ ही नहीं आया, तो वो ऐसे समझ ये, कि जैसे 64 है, तो 64 को हम क्या लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं, 60, प्लस, फॉर लिख सकते हैं, ये ये भी इंच में है, ये भी इंच में, तो इसमें जैसे हम 12 का डिवाइड करेंगे तो यह किसमें आ गया फिट में और यह आपका क्या रह गया इंच में ही रह गया चीक है तो इस तरीके से आपका फिट इंच में कन्विजन किया जाता है अब उसके बाद भी आपको समझने आता है तो ऐसे मेरे बहुत सारे वीडियो जिसमें और अलग तरीका भी मैंने बताया हुआ है उस तरीके से आपको समझ आ जागे लेकिन आपको समझ जरूर आएगा